cuet 2023 correction अभी फॉर्म ऑनलाइन हो ही रहा है, लेकिन स्टूडेंट की ये प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो गई है कि उन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में अपनी पर्सनल डिटेल गलत भर दी है, डॉक्यूमेंट या फिर उन्होंने गलत अपलोड कर दिया है, या फिर उन्होंने यूनिवर्सिटी या अपने जो डोमेन सब्जेक्ट थे, रिक्वायर्ड सब्जेक्ट थे यूनिवर्सिटी के लिए, वो भी उन्होंने गलत चूज किया है। तो उसके लिए क्या करना होगा, कैसे आपका करेक्शन होगा, क्या डेट रहने वाली है, सब कुछ आपको इस वीडियो में स्टूडेंट बताऊंगा। लेकिन मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहता हूं, मैंने स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें आपको बताया था कि फॉर्म आपको कैसे ऑनलाइन करना है। एक लंबी वीडियो, सब कुछ, कोई भी चीज मैंने स्किप नहीं की थी, इसीलिए बोला था कि उसको आप ध्यान से देखें, उसके बाद ही आप अपना फॉर्म ऑनलाइन करें। डोमेन आपको कैसे चूज करना है, रिक्वायर्ड डोमेन आप चेक कैसे करेंगे, सारी चीजें मैंने आपको बताया था। स्टूडेंट आपको घबराना नहीं है, आपको सारी अपडेट करेक्शन को लेकर सब कुछ आपको मिलता रहेगा। टाइम पर भी आपके पास एक डिटेल्ड वीडियो होगी कि आपको करेक्शन करना कैसे है। उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके रखना है। जैसे ही करेक्शन स्टार्ट होता है आपके पास एक वीडियो होगी जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको करेक्शन कैसे करना है, क्योंकि आपको एक ही मौका मिलने वाला है करेक्शन के लिए और वहां पर आपको गलती नहीं करना। साथ में आप लिमिटेड चीजें ही चेंज कर पाएंगे। यदि आपने अपने सीयूईटी के एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी गलती की है तो आपको अपना ईमेल हमेशा चेक करते रहना होगा। हो सकता है आपने गलती, आपको लगता हो कि मैंने सब कुछ अच्छा किया है, लेकिन फिर भी क्या होता है, कभी-कभी सिग्नेचर रिजेक्ट हो जाती है, फोटो आपने जो अपलोड की है वो क्लियर नहीं होती है तो वो भी आपकी रिजेक्ट हो सकती है। इन सभी चीजों के लिए आपको अपना ईमेल चेक करते रहना होगा। और जब भी करेक्शन स्टार्ट होता है, करेक्शन की क्या डेट रहने वाली है आपको शायद पता हो, नहीं पता है तो मैं आपको बता रहा हूं कि 15 मार्च से 18 मार्च के बीच में आपका करेक्शन होगा। उस टाइम पर आपको बिल्कुल एकदम अलर्ट रहना है। अलर्ट तो आपको पहले ही रहना है, हो सकता है ईमेल आपको पहले ही मिल जाए कि आपने क्या गलतियां की हैं, उसके लिए आप सुधार कर पाएंगे 15 से 18 मार्च के बीच। आप वहां पर क्या कर पाएंगे, अपने कास्ट सर्टिफिकेट को भी अपलोड कर पाएंगे जो आपने डिक्लेरेशन दिया है। यदि आपके पास अभी कास्ट सर्टिफिकेट नहीं था, आपने एक डिक्लेरेशन फॉर्मेट को डाउनलोड करके और उसको फिल करके यदि जमा किया है, आपको रिजर्वेशन चाहिए तो आप वहां पर करेक्शन टाइम पर उसको अपलोड कर पाएंगे। अपने कास्ट सर्टिफिकेट को भी आप फिर से सारी चीजें अपडेट कर पाएंगे। लेकिन वहां पर अब आपके पास मौका नहीं होगा, अब आपको वहां पर आपको गलती नहीं करना है, आपको अपनी पर्सनल डिटेल को अपडेट करना है। आप कुछ लिमिटेड चीजें ही चेंज कर पाएंगे। क्या चीजें आप चेंज कर पाएंगे, कैसे आपको करेक्शन करना है, लास्ट सबमिशन में आपको क्या चीजें ध्यान में देना है, सब कुछ मैं बताऊंगा। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़, आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, आप इस चैनल से जुड़े रहें। यदि आपने गलती की है तो अभी आपको बिल्कुल नहीं घबराना है, आपका करेक्शन होगा और आप कर पाएंगे, सारी चीजें आप एडिट कर पाएंगे। अभी ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप CUET 2023 के लिए बाहर हो जाएंगे, आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे, बिल्कुल एकदम बेफिक्र रहिए, लेकिन अलर्ट रहिए और जुड़े रहिए इस चैनल से भी, और साथ में आप अपडेटेड रहिए C U E T dot Samarth dot A C dot in जो कि सीयूईटी की ऑफिशियल साइट है। यदि आप उस पर नहीं चेक कर पा रहे हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप में आप बिल्कुल सतर्क रहेंगे, वहां पर आपको नोटिफिकेशन दी जाएंगी। स्टूडेंट्स, यदि आपको करेक्शन के बारे में, CUET correction और साथ में सीयूईटी के और भी जो लेटेस्ट अपडेट है उनके बारे में अधिक जानकारी चाहिए, डिटेल जानकारी आपको चाहिए कि क्या चीजें कैसे होंगी, भविष्य में क्या चीजें CUET में क्या चीजें चेंज होती हैं, सबके लिए लेटेस्ट अपडेट यदि आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको कमेंट में एक लिंक मिलेगा जो कि इस चैनल की ही आपकी साइट है, एजुकेशनल न्यूज साइट है the viral now dot com. उस लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं या फिर आप अपने सर्च ब्राउजर में टाइप भी कर सकते हैं the viral now dot com. वहां से आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं करेक्शन के लिए, CUET correction के लिए, और भी जो CUET की और भी ज्यादा जानकारियां होंगी। आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, इंडिया की सभी यूनिवर्सिटी के बारे में सब कुछ वहां पर रिव्यू वगैरह सब कुछ वहां पर पड़े हुए हैं। आप उस साइट पर विजिट करें और अच्छी अच्छी जानकारियां आप लें जिससे आप मिसगाइड ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।